हे नमस्कार दोस्तों, मैं ujwal, स्वागत है आपका Smart Tech Info के फिर से में। दोस्तों मुझे कई यूजर्स ने पूछा कि fire boltt smartwatch को रजिस्टर कैसा करना है, warranty कार्ड का कैसा रजिस्टर करना है, कैसा एक्टिवेट करना है। तो इस वीडियो में ये देखिए warranty कार्ड है उसका, जी हाँ, fire boltt का warranty कार्ड, और ये है fire boltt smartwatch. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको fire boltt का आपका smartwatch का आपको रजिस्टर करना है warranty कार्ड एक साल के लिए, वही फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, ये देखिए ये warranty कार्ड है, जी हाँ, दिख रहा है आपको रजिस्टर फॉर warranty. तो किस तरह से रजिस्टर करना है fire boltt smartwatch के, जी हाँ, इसका एक साल warranty आपको चाहिए तो ये रजिस्टर करना होता है आपको। तो किस तरह से करना है मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जी फाइव का है, ये देखिए जी फाइव का गाना डॉट कॉम है, जी फाइव है, ये भी सब सेम वैसे ही करना है आपको। फिलहाल मैं आपको warranty का दिखा देता हूँ, अब बाकी सब सेम है, आप उस तरह से कर लीजिए। तो यहाँ पर फिलहाल कैसा करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए, एक तो आप आपके मोबाइल लेकर इसको स्कैन करिए तो ये वेबसाइट पर आप चले जाओगे। तो वेबसाइट क्या है, bolt dot com slash forward slash आएगा warranty, बस इतना टाइप करना है। जैसा मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, अब ये रखकर साइड में ये देखिए फोकस, ये देखिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सेव कर रखा है बोल्ट warranty. जी हाँ, अभी हम क्या करते हैं, ये गाना का हो गया, ये हो गया warranty फॉर्म। तो जैसा ही हम इसको क्लिक करेंगे, एड्रेस देखिए बोल्ट डॉट कॉम, ये देखिए एड्रेस दिखा आपको बोल्ट डॉट कॉम और स्लैश warranty था। जैसे हम उसको क्लिक करेंगे तो ये पेज आ जाएगा Bolt Bolt audio warranty form बोल के। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये पेज आती है आपको आपके लॉगिन के लिए आपका जीमेल आईडी पूछेगा। तो मैंने मेरा जीमेल आईडी डाल दिया है Smart Tech Info का मेरा चैनल का, तो उसने ले लिया। उसके बाद ये पेज आता है दोस्तों, जी हाँ, तो याद रखिए फर्स्ट आपको जीमेल का जो लॉगिन करना है उसको सेलेक्ट करना है, तो पासवर्ड डालना है। जैसे आप वो सेलेक्ट करके पासवर्ड डालोगे तो ये पेज आ जाएगा आपको बोल्ट का warranty फॉर्म। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका नाम डालना है, आपका ईमेल आईडी डालना है जो आपने रजिस्टर किया था, और आपका प्रोडक्ट नेम जो भी नेम था, मेरा बोल्ट smartwatch है तो मैं बोल्ट smartwatch डालूंगा, तो ऐसा ये नाम वगैरह सब डालना है पूरा। तो ये हो गया। तो इसके बाद चैनल ऑफ परचेस कि आपने कहाँ से चूज किया, अमेजोन, मैंने अमेजोन से लिया था तो अमेजोन आएगा। और यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा warranty चाहिए तीन महीने का, तो यस तो यस, नो तो नो, और नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो आपको क्या आएगा, यहाँ पर दूसरा और एक छोटा सा दो तीन फॉर्म्स आएंगे, मीन्स एक ही फॉर्म रहेगा, दो तीन डिटेल्स रहेंगे जिसमें आपको आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा और आपका ईमेल आईडी वगैरह जैसा ऑलरेडी पहले ही पूछा गया है। तो वहां पर आपको सक्सेसफुली आपने कर लिया, वहां पर आपको प्रोडक्ट आईडी, जो ऑर्डर आईडी है अमेजन का जो आपने ऑर्डर किया था वो आईडी पूछेगा, और जो आपने प्रोडक्ट लिया उसका आपको पिक निकाल के वहां पर शेयर करना है, या आपको एक रिव्यू डालना है अमेजोन पे और उसका स्क्रीनशॉट निकाल के वहां पर आपको अपलोड कर देना है, बस सबमिट कर देना है। तो आपको नीचे लिखा हुआ आएगा आप सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, बस इतना ही रहेगा। इसका मेल आपको एक्नॉलेजमेंट नहीं आएगा दोस्तों, जी हाँ, warranty का मेल एक्नॉलेज नहीं आएगा, बट आपकी सक्सेसफुली warranty रजिस्टर हो जाएगी हंड्रेड एंड वन परसेंट। जी हाँ, फिर भी आपको कोई कुछ दिक्कत आ रही हो तो ज़रूर मुझे कमेंट्स में पूछे, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा, क्योंकि बहुत सिंपल है। मैं यहाँ पर कर कर दिखाने वाला था बट ऑलरेडी मैंने ये warranty का कर लिया है, तो इसलिए मैं यहाँ पर कर नहीं पाऊंगा फिर से वही वही। फिर भी यहाँ पर मैं आपको एक देखिए एक ऑप्शन बताता हूँ। यहाँ पर मैंने मेरा नाम दिया ujwal, क्या हुआ, ये देखिए यहाँ पर मेल आईडी आएगा मेरा, जैसे मैंने आपको पहले बोला, ये मैंने मेल आईडी डाला। यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर आएगा, जैसे मैं कुछ भी मोबाइल नंबर वगैरह कुछ भी डालूंगा, और ये देखिए फॉर एग्जांपल मैं कुछ भी डाल देता हूँ, चलो ठीक है। यहाँ पर चूज़ प्रोडक्ट नंबर, ये मैंने smartwatch ले लिया अमेजोन से, नो कर दिया। जैसे मैं नेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पर देखिए click to submit to finish, मैं सबमिट नहीं करूँगा अभी यहाँ पर। तो जैसा मैं फिनिश करूँगा तो वहाँ पर वो लोग कंफर्म बता देंगे कि आपको अभी जो आपने अमेजोन से लिया उसका ऑर्डर आईडी आपको डालना है और उसका स्क्रीनशॉट निकालना है वहाँ पर एक रिव्यू करके, और उसको ऐड करके आपको सबमिट कर देना है। तो बस सक्सेसफुली आपका warranty रजिस्टर हो गया fire boltt का। तो बस दोस्तों इतना ही था। तो ये मैंने बताया आपको किस तरह से fire boltt जो अपना smartwatch है ये कैसा रजिस्टर करना है, मैंने आपको बता दिया। वैसे ही सेम आपको गाना डॉट कॉम करना है, वैसे ही सेम आपको जी सब्सक्राइब जी फाइव का जो है वो करना है, और ये fire boltt का जो प्ले ऐप है प्ले स्टोर से, ये सब वैसे ही आपको करना है। तो बस ये बहुत सिंपल है। फिर भी आपको कुछ दिक्कत हो रही है तो ज़रूर मुझे कमेंट्स में पूछें, मैं आपको बता दूंगा। और ज़रूर शेयर करना इस वीडियो को, ताकि बहुत सारे जिनको डाउट्स है उनको भी ईजी हो, उनको भी पता चले कि एक्चुअली कैसे रजिस्टर करना है। और आपको पसंद आया तो ज़रूर एक लाइक तो बनता ही है बॉस, और सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल आइकन दबा के, ताकि मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले बिना कोई दिक्कत के। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।